तो गाइज़ आज की इस वीडियो का आपने थंबनेल देख लिया है, टाइटल देख लिया है कि Yt Studio में छुपा है चैनल को GROW करने का राज। तो ये मैंने क्यों लिखा है, किस कारण लिखा है, ये सारी की सारी आज बातें मैं एक्सप्लेन करूंगा। और अगर आप भी यूट्यूब पर काम कर रहे हैं और आपको दो या तीन साल हो गया परंतु फिर भी आपके व्यू दस पंद्रह पर ही खड़े हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने चैनल को GROW कर सकते हो, किस तरीके से आप अपने चैनल के ऊपर जो डाउनफॉल है उसको ख़त्म करके और ग्रोथ में ला सकते हो और अपने चैनल के ऊपर वीडियोस पे अच्छे अच्छे व्यू ला सकते हैं। तो गाइज़ ये YouTube Studio के अंदर खुद यूट्यूब खुद बताता है कि किस तरीके से आप अपने जो व्यू है वो बढ़ा सकते हो। Yt Studio के अंदर एक छोटी सी ट्रिक है जिसके अंदर आपको बताया गया है कि किस तरीके से आप बढ़ा सकते हैं इसको। तो गाइज़ आपको मैं एक लाइव स्क्रीनशॉट दिखा देता हूं, आप लाइव एग्जांपल देख सकते हैं कि मेरी ये वीडियो है जिसके अंदर यहाँ पे वीडियो परफॉर्मेंस के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे मेरे जो तीन टिक है वो ग्रीन है और ऊपर की ओर ही है, मतलब मेरी ये वीडियो ग्रोथ में है। या आपको मैं ये वीडियो नहीं तो मैं दूसरी वीडियो दिखा देता हूँ, तो मैं आपको दो तीन वीडियो दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं इसके भी जो टिक है वो ऊपर की ओर है, ग्रीन है। तो गाइस इस तरीके से अगर आप भी अपने टिक जो है ग्रीन करना चाहते हैं और ऊपर की ओर करना चाहते हैं, मतलब GROW में करना चाहते हैं, तो आपको एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा। उसको जैसे जैसे मैं बताऊं आपने ठीक वैसे के वैसे फॉलो करना है और आपने वैसे के वैसे ही ट्राई करना है, तभी आपकी जो वीडियो है वो काम करेगी, तभी आपकी जो ट्रिक है वो काम करेगी, तभी आप अपने चैनल को जो है GROW में ला सकते हैं। जी हाँ गाइज, आज की इस वीडियो में यही बात बताऊंगा। आपने वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। अगर आपने वीडियो को स्किप कर दिया तो आपके कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। तो गाइज चलते हैं वीडियो की ओर और, और वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए और मैं बताता हूँ कि किस तरीके से आप अपने चैनल को GROW कर सकते हैं, कैसे पाँच दस व्यू से छुटकारा पा सकते हैं और कैसे आप भी अपनी वीडियो पर लोगों की तरह में लाखों में व्यू ला सकते हैं। जी हाँ गाइज, लोग जो बड़े बड़े क्रिएटर होते हैं वो एक ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं, परंतु आप अगर छोटे क्रिएटर तो आपको इस चीज़ की नॉलेज नहीं होती है, तो आपको आज आपका भाई बता देगा कि आप किस तरीके से अपने चैनल को GROW कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की ओर और वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज यहाँ पे आपको मेरे साइड में स्क्रीन दिख रही है, उसमें जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आपने ठीक वैसे के वैसे अप्लाई करना है और वैसे के वैसे काम करना है, तभी आपके जो सारी बातें हैं वो समझ में आ जाएगी। तो गाइज आपने क्या करना है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, वीडियो परफॉर्मेंस का एक टैब खुला है मेरे सामने अपनी वीडियो का ही, तो उसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आपकी क्लिक, यहाँ पे वीडियो परफॉर्मेंस के अंदर रैंकिंग बाय views, views और impression click through rate, average view direction का तीन चार ऑप्शन आपको दिखाए गए हैं। ये ऊपर की ओर है, मैंने टिक जो दिखाए थे वो इसी के हैं, ये ऊपर की ओर है। परंतु ये ऊपर होते कैसे हैं, इनका क्या मतलब है, कैसे काम करते हैं, ये सभी मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस व्यू तो आप देख सकते हैं, व्यू का तो आपको पता है कि कितने व्यू होते हैं, और रैंकिंग बाय व्यूज़ की मतलब है ये दस में से सात दिखा रहा है कि सात सेवन ऑफ टेन दिखा रहा है। मतलब आपने इसमें रैंकिंग बाय व्यूज़ का मतलब है यहाँ पे चाहे सात बटा दस हो सकता है या आठ बटे दस हो सकता है, तीन बटे दस, दो बटे दस, एक्स वाई जी जो मर्जी हो सकता है, उसमें से ये मतलब है कि आपने पहले जो पीछे आपने दस वीडियोज़ अपलोड किया उसमें से ये कितने नंबर पर रैंक कर रही है। जी हाँ गाइज, ये आपकी रैंकिंग दर्शाती है कि कितने नंबर पर रैंक कर रही है। अगर आपकी रैंक कम होगी तो मतलब ये सोच लेना कि आपकी वीडियो डाउन है। अगर आपकी रैंकिंग ज़्यादा आ जाएगी, मतलब अगर ज़्यादा वैसे नहीं बोल रहा कि दस में से दस ही हो तो आप बोलोगे कि मेरी रैंकिंग ज़्यादा आ गई तो मेरी GROW हो रही है, ये नहीं होता। अगर आपकी रैंक नंबर वन पे चल रही है तो आप ये सोच लेना कि मेरा चैनल का डाउनफॉल जो था ख़त्म होने लग गया है और अब GROW में है चैनल, तो मुझे दुगना काम करना चाहिए। तो ये देख सकते हैं, उसके नीचे व्यूज़ का ऑप्शन है, तो व्यूज़ तो आपको पता ही है कि होते क्या है, किस तरीके से आते हैं। तो अगर उसके नीचे जाएंगे तो इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, तो उस पर टैप करेंगे तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं एक छोटी सी चिट कोड है जिसके ऊपर लिखा है कि, तो गाइज इसके अंदर इंग्लिश में लिखा हुआ है, परंतु मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बता देता हूँ कि इसके अंदर लिखा क्या है। तो गाइज इसके अंदर लिखा हुआ है कि जो आपकी ये वीडियो है, जो आपने पहले वीडियो अपलोड किया है उससे ज़्यादा बेटर है, लोग आपकी इस वीडियो को उस उन वीडियो से ज़्यादा प्यार दे रहे हैं, ज़्यादा देख रहे हैं और लोगों को ये वीडियो ज़्यादा पसंद आई है। तो इसका जितना भी परसेंटेज होगा उस तरीके से आपको दिखाया जाएगा कि ये परसेंटेज किस तरीके से है, या फिर आपकी ये वीडियो ज़्यादा देख रहे हैं लोग या कम देख रहे हैं, वो इसके अंदर दिखाया होता है। तो आप यहाँ पे टैप करके देख सकते हैं कि आपकी वीडियो मतलब अच्छी है या बुरी है, वो आपके परसेंटेज में पता लग जाएगा, लोग खुद बता देंगे, यूट्यूब खुद बताएगा। लोग तो क्या बताएंगे, यूट्यूब खुद बताएगा। ये स्टूडियो जो है ये खुद बताता है कि आपकी वीडियो पहले से अच्छी बनी है या पहले से बुरी बनी है। तो उसके नीचे है एवरेज व्यू डायरेक्शन, मतलब आपकी वीडियो लोग कितनी देर देख रहे हैं, मतलब 10 मिनट की वीडियो है तो उसमें से कितनी मिनट देख रहे हैं। तो यहाँ पे तीन, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, तीन मिनट हो सकता है, चार मिनट हो सकता है, दो मिनट हो सकता है। ये जितना ज़्यादा हाई होगा उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट वाली बात है। अगर जितना कम है तो सोचो आपकी कहीं ना कहीं दिक्कत है। तो गाइज ये कैसे ऊपर हो सकते हैं जो एरो है। तो गाइज आपको एक बात बता देता हूँ छोटी सी, आपका थंबनेल इतना आई कैची होना चाहिए कि वो देखते ही लोगों को पसंद आ जाए और लोग उस पर क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाए कि भाई हम इस वीडियो को देखेंगे कि भाई ने बताया क्या है। तो गाइज आप अगर अपना थंबनेल इतना अच्छा लगाओगे तो लोग आपकी वीडियो पे आएंगे, आएंगे तो आपको और क्या चाहिए, लोग ही आने चाहिए अपने चैनल पे, लोगों का प्यार चाहिए, तभी अपना चैनल जो है सक्सेस होगा। तो अब कुछ लोग बोलेंगे कि भाई हमारे तीनों टिक ग्रीन नहीं है, हमारा एक भी टिक ग्रीन नहीं है, तो अब हम क्या करें। तो गाइज इसके लिए एक जो छोटी सी स्ट्रेटजी होती है, अगर शॉर्ट शॉर्ट वीडियो वाले हैं तो वो बोलेंगे कि यार अब हमारे तो ये है वो है, मैंने लॉन्ग वीडियो के लिए बता दिया कि थंबनेल अच्छा होना चाहिए, टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन जो है इतना अच्छा होना चाहिए कि लोग आपकी वीडियो पे आने से मजबूर हो जाएं। तो अब शॉर्ट वीडियो वाले बोलेंगे कि हमारे तो ये एरो ही नहीं होती, तो अब हम क्या देखें। तो भाई आपके आपने क्या करना है, एक छोटी सी ट्रिक को अप्लाई करना है, वो वीडियो अपलोड करते टाइम अप्लाई करना है। तो गाइज आपने क्या करना है, जैसे मैं यूट्यूब यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में गाइज आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है ओपन हो जाता है। तो गाइज आपने क्या करना है, नीचे प्लस वाला आइकन दिया गया है उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में आपने क्या करना है, शॉर्ट वाले फॉर्म में चला जाना है। शॉर्ट वाले ऑप्शन में जाने के बाद में आपने कोई भी शॉर्ट वीडियो है, जैसे मैं कुछ भी जो शॉर्ट है वो ले लेता हूँ और मैं आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ। जैसे मैंने एक शॉर्ट वीडियो ली है, उसमें से डन कर देता हूँ, नीचे डन का ऑप्शन है तो डन वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में थोड़ी सी प्रोसेसिंग लेगा और प्रोसेसिंग लेने के बाद में आपको राइट राइट साइड के अंदर एक गुड वाला आइकन दिया गया तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में आपके सामने वीडियो जो है एडिट करने का ऑप्शन दिया गया है, तो आपने यहाँ पर भी नेक्स्ट वाला ऑप्शन टैप कर देना है। टैप करने के बाद में आपने क्या करना है, यहाँ पे ना आपने टाइटल देना है ना डिस्क्रिप्शन, कुछ नहीं देना है, आपने मात्र सिर्फ जो विजिबिलिटी है उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपने क्या करना है, वीडियो को, आपकी शॉर्ट वीडियो को अनलिस्ट पे करके और अपलोड करना है। आपने पब्लिक करके अपलोड नहीं करना है। आपने क्या करना है, यहाँ से अनलिस्ट करके और बैक आ जाए और नीचे आपको अपलोड शॉर्ट का ऑप्शन दिया गया है, तो आपने क्या करना है, शॉर्ट वीडियो को अपलोड कर देना है। और अपलोड करने के बाद में गाइज आपने क्या करना है, अब आपको मैं एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, तो आपने उस तरीके से आपने काम करना है। तो गाइज जैसा कि अब मैंने बताया कि आपने अपलोड कर देनी है अपनी शॉर्ट वीडियो को, तो अब जैसे मैं आपको आपने YouTube में ही दोबारा वापस आ जाना है, तो अब आपको एक छोटी सी ट्रिक यहाँ से अप्लाई होती है, तो वो आपने ध्यान से देखनी है। जैसे जैसे मैं बताऊं वैसे वैसे आपने कॉपी करनी है। तो गाइस आप राइट साइड के अंदर यू वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में गाइस आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस ओपन हो जाता है और इसके अंदर आपको आपका चैनल का नाम और लोगो दिया गया है। उससे नीचे आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, स्विच अकाउंट, गूगल अकाउंट और टर्न ऑन इनकोग्निटो टैब का ऑप्शन दिया गया है। तो आपने क्या करना है, टर्न ऑन इनकोग्निटो पर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद में आपके सामने आपके चैनल का इनकोग्निटो टैब जो है ओपन हो जाता है। तो आपने क्या करना है, सर्च वाला बार ओपन करना है। सर्च वाले में कुछ भी लिख देना है, जैसे आपकी वीडियो किस कंटेंट पे है तो आपने उस कंटेंट का नाम लिख देना है। जैसे इसके अंदर लिख दीजिए हज़ार subscribers कैसे कंप्लीट करें, तो आपकी अगर आपने ऐसे लिख दिया तो आपने क्या करना है, आपने वीडियो प्ले करो या ना करो आपकी मर्जी है, परंतु इस इस वीडियो के जो साइड में आपको तीन बिंदु दिए गए हैं, तीन डॉट दिए गए, तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में गाइस तो आपके सामने एक छोटा सा चिट कोड ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में आपको नीचे से सेकंड लिखा हुआ मिल जाएगा शेयर का ऑप्शन, तो आपने शेयर पे टैप करना है। टैप करने के बाद में इसको आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी उसका टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन कॉपी करने के लिए, और उसका नाम है वाई टूल, जो आपको प्ले स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो आपने क्या करना है, वाई टूल एप्लीकेशन के अंदर इस लिंक को कॉपी करके पेस्ट कर देना है, या यहाँ से रीडायरेक्ट सीधा आप वाई टूल एप्लीकेशन के अंदर ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में गाइज आप यहाँ से क्या करोगे, इस वीडियो का जो कॉपी टाइटल है उसे कॉपी कर लोगे और इसके जो हैशटैग्स हैं उसको कॉपी कर लो, क्योंकि शॉर्ट वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है और कीवर्ड देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो शॉर्ट वीडियो के अंदर आपको हैशटैग और टाइटल जरूरी होता है। तो आपने क्या करना है, यहाँ से टाइटल कॉपी कर लेना है और यहाँ से हैशटैग कॉपी करके और उस वीडियो के टाइटल वाले सेक्शन में हैशटैग और टाइटल दोनों चीज़ पेस्ट कर देनी है। परंतु ये ध्यान रखना कि सौ वर्ड से कम हो और अच्छे अच्छे यहाँ से हैशटैग और जो जो उसका टाइटल है वो कॉपी कर देना है। कॉपी करने के बाद फिर आपने उस वीडियो का पब्लिक करना है।
और पब्लिक करोगे ना, तब आप देखोगे कि भाई आपके चैनल में कितना फ़र्क है। आपकी जो वीडियो है लिटरली वो GROW हो जाएगी, क्योंकि बड़ा क्रिएटर है और जिसकी ऊपर ही ऊपर वीडियो आई है, उसका अगर आपने टाइटल टाइटल और हैशटैग्स अपलोड कर दिए तो आप ये सोचो कि अगर उसके हंड्रेड के व्यूज़ आए हैं, मतलब एक लाख व्यू आए तो आपके पचहत्तर हज़ार यानी कि सेवेंटी फाइव के व्यूज़ ज़रूर आ जाएंगे। तो गाइस इस तरीके से आप भी अपने चैनल को GROW कर सकते हैं और वो भी Yt Studio की मदद से। जैसे Yt Studio आपको बताता है, ठीक उसी प्रकार आप अपने चैनल को GROW कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।